आकाश्वाणी राइपूर है प्रादेशिक समचार बुलेटिन के साथ मैं रतना सा हूँ और अब पेश है आज की मुख्य समचार कोईला मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि बिजली उत्पादन के लिए देश में कोईले की कोई कमी नहीं श्री जोशी आज S.E.C.L. की कोईला खदानों का निरिक्षन करने बिलासपुर पहुंचे राजपल अनसोया उइके ने आज राजभवन में स्वर्णिम विजय मशाल का सम्मान करते हुए कहा की भारती सेना विश्व की महान सेनाओं में से एक है विजय मशाल को आरंग स्थित एक स्कूल भी ले जाया गया चत्यसगर से दक्षन पश्चम मानसुन की पूरी तरह से विदाई हुई दक्षन चत्यसगर के एक दो इस्थानों पर कल हो सकती है हलकी से मध्यमबारिश और आज शारदे नौरात्र की महा अश्टमी प्रदेश के विभिन भागों में श्रद्धा और आस्था के साथ मना जा रही है भारत कोविर टीका करन अभियान के अंतरगत 100 करोड टीके लगाने का लक्ष हासिल करने के निकट है ऐसे में आकाश्वाणी उन सभी चिकित सकोन नर्सों और अन्य स्वास्तक कार्मिकों का अभिनंदन करता है जिन्होंने इस महत्वपूर्ण कार्य में योगदान दिया है इसके साथ ही हम आप सभी को सतर्क करना चाहते हैं कि कोविड अभी गया नहीं है हमारी आप सभी से अपील है कि यथा शिग्र दोनों टीके लगवाएं और अन्य लोगों को टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें क्रिप्या तेवहारों के समय में इन तीन आसान उपायों का पाला नवश्य करें मास्क लगाएं दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें बार बार हाथ धोएं और चेहरा साफ रखें कोविट से संबन्धित जानकारी और मार्ग दर्शन के लिए राष्ट्रिय हेल्प लाइन काम कर रही है चत्रिस गड़ के लिए हेल्प लाइन नंबर है 101-04 और 0771-22-35-091 साथ ही राष्ट्रिय हेल्प लाइन नंबर है 1075 और अब समाचार विस्तार से कोविला मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि बिजले उतपादन के लिए देश में कोई कमी नहीं है पिछले कुछ दिनों से देश में बिजले संकट और कोविले की कमी को लेकर हो रही चर्चाओं के मद्दे नजर कोविला मंत्री ने यह बात कही श्री जोशी आज S.E.C.L. के अंतरगत आने वाले कोईला ख़दानों का निरिक्षन करने 36 गड़ के बिलासपुर पहुंचे इस दोरान उन्होंने कहा कि देश में बिजले उत्पादन के लिए जितने कोईले की जरूरत है उतनी ही आपूर्ती लगातार हो रही है उन्होंने बताया कि बिजले आपूर्ती के परिपेक्ष में एक दशमलो एक मिलियन टन कोईले की आवश्यक्ता थी लेकिन दो मिलियन टन कोईले का उत्पादन किया जा रहा है या आकड़ा दर्शाता है कि देश में बिजली संकट की कोई इस्थिती पैदा नहीं हो रही है श्री जोशी ने कहा कि कोईला उत्पादन में और तेजी लाने के उत्दिश से ख़दानों का निरिक्षन किया जा रहा है इसके बाद कोईला मंत्री ने सडक मार्ग से कोरबा इस्थित सेसील के मेगा प्रोजेक्ट दीपका, गेवरा और कुसमुंडा का भी दोरा किया इसके बाद उन्होंने सेसील के अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ समिक्षा बैठक की बैठक में कोल इंडिया लिमिटेट के चेर्मेन प्रमोद अगरवाल और सेसील के महा प्रबंधक एपी पंड़ा भी उपस्थित थे राजपाल अनुसुया उईके ने आज राजभवन में आयोजित एक कारिक्रम में स्वर्णिम विजय मर्शाल का सम्मान किया कारिक्रम को संबोधित करते हुए राजपाल ने कहा कि भारती सेना विश्व की महान सेनाओं में से एक है जिसने अपने इतिहास में अनेक युद्धों की अगवाई की है और उन्हें सफल अंजाम तक पहुँचाया है इस हवसर पर राजपाल ने वर्ष 1971 के युद्धि के नायकों और शहीद जवानों के परिजनों को स्मृति चिन्न दे कर समानित किया इस मौके पर पुर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सीं सांसत सुनी और सेना के वरिष्ट अधिकारी मौजूद थे गौर तलब है कि वर्ष 1971 के युद्ध में पाकिस्तान पर भारती सेना की शांदार और एतिहासिक जीत के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में इस साल स्वर्णिम विजय वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है इस मौके पर चार स्वर्णिम विजय मशालें इन दिनों देश के विभन स्थानों की यात्रा कर रही है इनहीं में से एक विजय मशाल कल 36 गड़ पहुँची यह विजय मशाल 19 अक्टूबर तक 36 गड़ में रहेगी आज इस स्वर्णिम विजय मशाल को राइपूर के पास आरंग स्थित एक निजी स्कूल ले जाया गया जहें स्कूली छात्र छात्राओं ने इस मशाल का स्वागत किया इस मौके पर विद्यार्थियों ने देश भक्ती से ओध प्रोध सांस्कृतिक कारिक्रम भी प्रस्त दे दी है जिससे जिला कलेक्टर रमेश कुमार शर्मा ने शहर में लगे कर्फियों के समय में दो घंटे की और छूट दे दी है जिससे शहरवासियों को राहत मिली है अब शहर के सभी व्यावसाइक संस्थान बाजार और दुकाने सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खोले जा सके हैं इस दोरान उन्हें अपना परिचे पत्र साथ रखना अनिवारे होगा साथ शहर की सभी सिमाएं अभी भी सील है पत्र सूचना कार्या लह पी आईबी राइपूर और एहमदाबाद के संयुक्त तत्वाध्वान ने आज राइपूर में एक भारत श्रिष्ट भारत पारे करता संस्कृतिक दलों के लोग कलाकार और महाविद्दयले तथा इसकूली चात्र चात्राएं शामिल हुए वेबिनार के मुख्यवक्ता डॉक्टर सुशिल त्रिवेदी ने अपने संबोधन में कहा कि 36 गड़ की संस्कृती 12,000 साल पुरानी है उन्होंने कहा कि 36 ग प्रादेशिक समचार आप आकाश्वाणी राइपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बागी के समचारों की ओर 36 गड़ से दक्षिन पश्चिम मांसुन की पूरी तरह से विदाई हो गई है मौसम विज्ञानी एचपी चंद्रा ने बताया कि 13 अक्टुबर को प्रदेश के सभी जीलों से याने के पूर्ण रूप से मांसुन की विदाई हो गई है मांसुन सीजन में लगभग 98% वर्षा दर्ज किया गया है जो लगभग 1100 mm के आसपास है जो 1141 mm के अगेश्ट है इस तरह इस मांसुन सीजन की विदाई हो चुकी है मौसम विभाग से मिले जानकारी के अनुसार एक उपरी हवा का चक्रवाति घेरा पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास स्थित है इसकी प्रभाव से अगले 24 गंटे में कम दबाव का एक छेत्र पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास बनने की संभावना है इसकी असर से कल दक्षन 36 गड़ में एक दो इस्थानों पर हलकी से मध्यम वर्षा होने तथा गरत चमक के साथ छीटे पढ़ने की संभावना है आज शारदे नौरात्र की महा अश्टमी प्रदेश के विभिन भागों में श्रद्धा और आस्था के साथ मनाई जा रही है मंदिरों और दुर्गोट्सों समीतियों के साथ साथ व्रत उपवास रखने वाले श्रद्धालों ने कन्या भोजबी कराया मोख्यमंत्री भुपेश बगेल ने प्रदेश वासियों को दुर्गा अश्टमी और महानौमी की बधाई और शुब कामनाय दी परसो 15 अक्टूबर को विजय दश्मी का पर्व मनाया जाएगा इस बार भी कोविट संक्रमन को दृष्टी गत रखते हुए प्रदेश में विभिने जिलों के प्रशाशन द्वारा दशहरा पर्व को लेकर दिशा निर्देश जारी किये जा रहे हैं इन दिशा निर्देशों में कहा गया है कि रावन के पुतलों की उचाई 10 फिट से अधिक नहीं होनी चाहिए पुतला दहन का आयोजन किसी बस्ती या रहवासी इलाकों में नहीं किया जाएगा दशहरा पर्व समीतियों के पदादिकारियों से कहा गया है कि आयोजन इस्थल पर आने जाने वाले लोगों का नाम और पता रजिस्टर में एंट्री करना आनिवार्य होगा पुतला दहन वाले इस्थान पर सांस्कृतिक कारिक्रम, बाजार मेला, प्रसाद वितरन और पंडाल लगानी की अनुमती नहीं होगी इसके अलावा आयोजन इस्थलों पर वाद्य यंत्र, ध्वनी विस्तारक यंत्र, डीजे और बैंट पार्टी की भी मनाही रहेगी का संतुलित उप्योग करने के बारे में जानकारी दी गई, साथ ही केच्वा खात के उत्पादन को बढ़ावा देने पर भी जोर दिया गया दुर्ग शहर में एक बैंक कैशिर से दिन दाढ़े 15 लाख रुपय की लूट का मामला सामने आया है मिले जानकारी के अनुसार दुर्ग शहर के मोहन नगर इलाके में इंडियन बैंक का एक कैशिर आज 15 लाख रुपय से भरा बैग लेकर एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच जा रहा था इसी दौरान तीन से चार लोग वहाँ पहुँचे और कैशिर के हाथ से पैसो से भरा बैग चीन कर फरार हो गये पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है अतिरिक्त पुलिस अधिक शक्त संजय ध्रू ने बताया कि घटना स्थल के आसपास के सीसी टीवी फुटेज खंगाले जा रहे हैं और लोगों से पूश्टाश की जा रही है अब कुछ अन्य खबरे संक्षिप्त में राश्ट्र व्यापिक कोवीड टी का करण अभ्यान के अंतरगत अब तक देश भर में 96 करोड 43 लाग से अधिक कोवीड रोधी टीके लगाय जा चुके हैं केंद्रिय स्वास्त मंत्राले ने बताया कि कल 50 लाग 63 हजार से अधिक टीके लगाये गए बस्तर दर्शेहरा के तहट आज जगदलपुर में निशा जात्रा विधान संपन किया जाएगा इस विधान के तहट मावली मंदिर के राउतों द्वारा भोग सामगरी को इतवारी बाजार स्थित निशा गुडी में पहुँचाया जाएगा जहां तंतेश्वरी मंदिर क पुजारी द्वरा पूजा अरादना की जाएगी पाचवी अनुसूची अधिकार के हनन सहित विभिन्न मांगो को लेकर बस्तर के 300 से जादा आदिवासियों ने राजभवन में राजजपाल अनुसूया उईके से मुलकात की इस दोरान राजजपाल ने उन्हें हर संभव मदद का भरोसा दिलाया मुख्यमंतर भूपेश बगेल ने आज दुर्ग जिले के पाटन में करीब 7 करोड रुपे की लागत से निर्मित विभिन ने भवनों का लोकारपन किया इनमें विश्राम भवन और जन्पत पंचायत भवन भी शामिल है राजपेल अकादमी के लि हेरोईन और 625 ग्राम ब्राउन शुगर जप्त किया है जिसकी कीमत करीब 1 करोड 10 लाख रुपे बताई गई है राजनान गाउं जिला प्रशाशन ने इदुल फितर के मद्दे नजर 19 अक्टूबर तक जिले में जलूस और रैली पर रोक लगा दी है और कामकेर जिले के अ देश में कोईले की कोई कमी नहीं श्री जोशी आज S.E.C.L. की कोईला खदानों का निरिक्षन करने बिलासपूर पहुंचे राजपल अनुसुया ओएके ने आज राजभवन में स्वर्णिम विजय मशाल का सम्मान करते हुए कहा कि भारती सेना विश्व की महान सेनाओं में से एक है विजय मशाल को आरंग सित एक स्कूल भी ले जाया गया चत्रिस गड़ से दक्षिन पश्चिम मानसुन की पूरी तरह से विदाई हुई दक्षिन चत्रिस गड़ के एक दो स्थानों पर कल हो सकती है हलकी से मध्धम बारिश और आज शार्दिय नौरात्र की मह अश्टमी प्रदेश के विभिन भागों में श्रद्धा और आस्था के साथ मनाई जा रही है इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलिटिन समाप्त हुआ नमस्कार